Hello guys and welcome back to my YouTube channel. मैं हूँ दीपा और ये है छिपकली और आज हम दोनों लेके आए हैं एक new video after so long time. Actually guys मैंने ना संन्यास ले लिया था और मैं दूर पहाड़ों में कहीं तपस्या कर रही थी। ओके सॉरी सॉरी मैं मजाक कर रही हूँ। सो, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले कुछ handmade home decorative items. So without wasting more time let's begin. So guys मैंने अपनी पहली चीज़ बनाने के लिए कलेक्ट कर लिया एक बॉटल।
पहले आपको एक ग्लास लेना है और उसके बाद वहाँ पे थोड़ा सा कलर ले लेना है। आपका जो भी फेवरेट कलर है या फिर आप जिस कलर का वो बनाना चाहते हैं वो ले लेना है। थोड़ा सा पानी डाल लेना है और उसके बाद उसे मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद रेडी है हमारा जूस।
मन कर रहा है कि इसे पी लूँ पी लूँ,
अजीब जानवर है।
लेकिन इसे नहीं पीना है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
और इसे हम धीरे धीरे इस बॉटल में डालेंगे।
सो, इसे डालने के बाद हमें चारों तरफ गोल गोल घुमाना है ताकि कलर जो है चारों तरफ स्प्रेड हो जाए और पूरा बॉटल पर्पल हो जाए। वैसे पर्पल से कुछ याद आया? हम्म हम्म हम्म। और फिर उसके बाद आप लोग अपनी मर्ज़ी से यहाँ कुछ डिज़ाइंस बना सकते हैं। वैसे गाइस आप लोगों को पता है, बहुत दुख की बात है कि मेरे ब्रश के ना बहुत दिन से हेयर फॉल हो रहे हैं और मैंने बहुत सारे शैम्पू तेल वगैरह लगा लिया है, फिर भी ये ठीक नहीं हो रहा। लगता है कि बहुत जल्द गाइस हमारा ब्रश टकला होने वाला है।
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
सो गाइस नेक्स्ट जो है हमें बनाना है पेन होल्डर और पेन होल्डर बनाने के लिए हमें चाहिए कार्डबोर्ड, रिबन, ग्लू और एक रस्सी। वैसे ये रस्सी मैगी जैसी क्यों लग रही है, यहाँ लगा लूँ क्या?
तो हमें उस कार्डबोर्ड को ले लेना है, वहाँ जो है थोड़ा ग्लू लगा लेना है और उसके बाद उस रस्सी को हम यहाँ लपेटने वाले हैं, जैसे शादियों में खाना लपेटा जाता है। सो लपेटते जाना है, इसे लपेटते जाना है और ये लपेट के हो गया। पता नहीं ये कार्डबोर्ड टेढ़ा क्यों हो गया है, शायद ये बूढ़ा हो गया है, इसके लिए इसकी कमर जो है टेढ़ी हो गई है। अब इसमें हमें ग्लू लगाना है और इसके बाद हम दोनों एंड्स को जो है जॉइन कर देंगे ताकि ये एक ग्लास टाइप का शेप ले ले और यहाँ हम अपने पेन्स रख सके। सो गाइस हमारे पेन होल्डर के जो बाल है वो ज़्यादा ही लंबे हो गए हैं, इसलिए हम इस पेन होल्डर को एक हेयर कट देने वाले हैं सस्ता सा, वो भी फ्री में। वैसे गाइस किसी को बताना मत, मैं ना सैलून में काम करती हूँ, वो मेरा साइड जॉब है।
सो, हमने इस पेन होल्डर को एक अच्छा सा हेयर कट दे दिया है। अब जो है हम एक सर्कल शेप में एक कार्डबोर्ड कट करेंगे और इसके बाद इसे हम पेन होल्डर के नीचे जो है ग्लू स्टिक कर देंगे ताकि जो है हमारे पेन्स नीचे से गिर ना जाए। एक्चुअली मैंने बाद में ये कार्डबोर्ड निकाल के एक छोटा सा कार्डबोर्ड का पीस कट करके लगा दिया था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया था और दिखने में भी बुरा लग रहा था। फिर मैंने जो है एक हैंडल लिया, जो मैंने रस्सी या एक रस्सी का हैंडल लिया और वो लगा दिया वहाँ पे। फिर एक रिबन लगा दिया ताकि ये जो पेन होल्डर है दिखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। और उसके बाद उसके ऊपर से जो है एक बो लगा दिया और रेडी है हमारा पेन होल्डर, जहाँ मैं ये सारे पेन्स रखने वाली हूँ। वैसे आप लोगों को एक सीक्रेट बताओ, इनमें से कुछ पेन ना खाली है, लेकिन दिखाने में क्या जाता है।
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
वाला हैंगिंग बनाने वाले जो मैंने ऑनलाइन में देखा था। सो ये जो है सुपर डुपर इजी है।
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है।
सो चलिए इसे बनाते हैं।
एक सस्ते से ट्रांजिशन के साथ मैंने चार कार्डबोर्ड के पीस कट कर लिए हैं और जैसे कि सीरियल में अक्सर हीरोइन के दिलों में छेद होता रहता है, वैसे ही एक छेद कट करके मैंने यहाँ कार्डबोर्ड में ये रस्सी डाल दी है और ऐसा ही हम बाकी चार पीसेस में भी करेंगे। एक्चुअली बाकी चार पीसेस नहीं, तीन पीसेस में भी करेंगे ताकि इसे हम लटका सके दीवार पे। और बन गया हमारा wall hanging. बस इसे डेकोरेट करना बाकी है, जो कि मैं और एक सस्ते से ट्रांजिशन के साथ करने वाली हूँ।
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
सो गाइस, अभी 2024 आ चुका है तो इसलिए एक नया कैलेंडर बनाना तो बनता है ना। तो नेक्स्ट हम बनाने वाले हैं एक कैलेंडर, एक क्यूट सा कैलेंडर बनाने वाले हैं। वैसे कैलेंडर जितना भी सुंदर बना ले, दिन तो ख़राब ही रहेंगे ना।
दुख का खत्म नहीं होता बे।
एक कार्डबोर्ड को लेंगे और उसके बाद इसके दोनों एंड्स को जो है चिपका लेंगे ताकि एक ट्रायंगल शेप ले ले। और ट्रायंगल शेप इसलिए देना है क्योंकि ये तभी खड़ा रहेगा और इसके बाद हमें इसे सूखने के लिए रखना है।
2,000 years later.
सो ये सूख चुका है और मैंने एक पांडा का शेप भी कट कर लिया है ताकि इसे हम चिपका सके। लेकिन इसे चिपकाने से पहले हम एक कार्डबोर्ड का पतला सा पीस चिपका लेंगे और उसके ऊपर पांडा को चिपकाएंगे ताकि पांडा और जो कार्डबोर्ड है उसके बीच थोड़ा सा डिस्टेंस रहे और उसके अंदर हम जो है मेन कैलेंडर जो है रख सके रख सके।
लगता है गाइस मैं तोतली हो चुकी हूँ क्योंकि मैं बार बार अटक अटक के बात कर रही हूँ। सो, सबसे पहले मैं अगस्त का महीना बना रही हूँ क्योंकि अगस्त में आता है मेरा बर्थडे। वैसे मैंने सोचा था कि अगस्त को मैं सबसे ज़्यादा सुंदर बनाऊंगी, लेकिन इसे मैं पहले ही दो बार बिगाड़ चुकी हूँ और ये मेरा थर्ड टाइम है। ऐसा क्यों होता है? बाय द वे मैंने बाकी सारे कैलेंडर भी बना लिए हैं और हमारा जो ये पांडा है वो भी डेकोरेट हो चुका है।
길 잃은 동네 마주한 태양 가라앉은 공기가 쓸쓸한 방안 스며든 햇살 맴도는.
गाइस लगता है मम्मी नाराज़ हो चुकी है क्योंकि अभी तक हमने मम्मी के लिए कुछ भी नहीं बनाया। तो एक काम करते हैं, जल्दी जल्दी मम्मी के किचन के लिए भी एक सिंपल सा हैंगिंग बना देते हैं, वरना तो मैं
हम पहले एक ओवल शेप का एक कार्डबोर्ड कट कर लेंगे और इसके बाद यहाँ छेद कर लेंगे ताकि हम इसमें एक रस्सी डाल सके और इसे हम दीवार पे लटका सके। और इससे रस्मी रस्मी नहीं, रस्सी रस्सी यार, रस्सी। सॉरी गाइस सॉरी, असल में कभी-कभी मैं पागल हो जाती हूँ। सो रस्सी डालने के बाद हमें इसे दोनों तरफ से चिपका लेना है और उसके बाद जो है हमें एक फेस कट कर लेना है। I know I know इतना अच्छा नहीं बना है, बहुत बेकार सा फेस बना है, फिर भी यार एडजस्ट कर लो। और इसके बाद हमें यहाँ ग्लू लगाना है ताकि इसे हम चिपका सके। इसे लगाने के बाद जो तब हमने मम्मी का बेलन कैच किया था वो भी हमें यहाँ लगा लेना है। वैसे इस बेलन से मम्मी खाना कम बनाती है और हमें धोती जाता है, जैसे गोपी बहू अहम जी का लैपटॉप धोती है। इसे लगा लेने के बाद हमें जो है इसे डेकोरेट करना है, थोड़ा सा कलर करना है।
आई होप छिपकली के साथ साथ आप लोगों को भी आज का वीडियो पसंद आया होगा। और आज के लिए मैंने छिपकली पर बहुत ज़्यादा ही अत्याचार कर लिया है, तो बस करते हैं। I will see you guys in my next video. Thanks for watching.